हेलो व्यूअर्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका delicacies on the plate Pallavi's kitchen में। अगर आप चाहते हैं टेस्टी टेस्टी खाना बनाना तो ज़रूर बनता है आपका मेरे इस चैनल पर आना। आइए सीखिए, बनाइए, खाइए और ढेर सारी तारीफ़ें बटोरिए, जो कि गारंटी है आप पर तारीफ़ों की बरसात हो जाएगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, मेरे वीडियोस को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट करना मत भूलिए अपने एक्सपीरियंस के बारे में, बेल बटन ज़रूर दबाइए जिससे कि आपको आगे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग और मज़ेदार रेसिपी।
दिवाली के त्यौहार के लिए हम तरह तरह के नाश्ता बनाते हैं, जिसमें chakli बहुत ही ज़्यादा फेमस है। ये देखिए यहाँ पर इसे murukku भी कहा जाता है, खाने में बहुत ही टेस्टी और क्रंची। तो चलिए इसे बनाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं सात कप पानी ले लूँगी एक कढ़ाई में। एक किलो आटा यूज़ कर रही हूँ chakli बनाने के लिए। तो करीब एक डब्बा भर के chakli आराम से बन जाएगी। करीब करीब ये दो से ढाई किलो chakli बनकर तैयार होती है। यहाँ पर अगर आटे को कप से मेजर करेंगे तो करीब साढ़े छः कप आटा है। तो यहाँ पर ये देखिए पानी में मैंने अब बटर डाल दिया है, करीब चार से पाँच टेबलस्पून बटर डालना है। तो ये थोड़े से बड़े टुकड़े हैं, समझ लीजिए लगभग पाँच टेबलस्पून मैंने बटर डाला है। नमक डालूँगी तीन टीस्पून और इसी के साथ डाल दूँगी हींग करीब आधा टीस्पून। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और उबाल आ जाने तक वेट करना है। उबाल आ जाने के बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो बटर भी देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया है, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब ये जो चावल का आटा है यहाँ पर गर्म पानी में डालकर इसे इस तरीके से लगातार चलाते हुए मिक्स कर लेना है। ध्यान रखें कि चावल का आटा जो है पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद इसे ढक कर करीब 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ देना है। क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है तो इसे ठंडा होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन इसे ढक कर ही ठंडा करें, नहीं तो फिर ये थोड़े ड्राई होने लगते हैं। तो इसीलिए इसे ढककर ही ठंडा करने के लिए छोड़ दें ताकि इसमें ड्राइनेस ना आए। तो ये देखिए स्पैचुला की सहायता से इसे लगातार इस तरीके से चलाते हुए नीचे के हिस्सों को ऊपर लाते हुए मिक्स कर लेना है। बिल्कुल भी कच्चे आटे का असर ना रहे, इस बात का ध्यान दें। और फिर इसे ढककर करीब 20 से 25 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। 20 से 25 मिनट बाद ये पूरा मिक्सचर एक साफ़ सुथरे प्लेटफॉर्म पर मैं निकाल लूँगी और फिर इसे गूँथना शुरू करना है। गूँथते समय भी यहाँ पर मैं करीब दो से तीन टेबलस्पून बटर यूज़ कर रही हूँ। बटर यहाँ पर मैं हमारा जो रेगुलर सॉल्टेड बटर होता है उसे यूज़ कर रही हूँ। अगर आप देसी घी यूज़ कर रहे हैं या घर का बना हुआ मक्खन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर नमक आप आधा टीस्पून ज़्यादा डालें। तो यहाँ पर ये देखिए अब मैं इसे गूँथ लूँगी अच्छे से। एकदम आटे के तरीके से ये बनकर तैयार होना चाहिए। ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा सा पानी यहाँ यूज़ करूँगी ताकि आटा नरम तैयार हो। आटा जितना नरम तैयार होगा chakli उतनी ही खस्ता बनकर तैयार होगी। बस इस बात का ध्यान दें कि ज़रूरत से ज़्यादा भी इसमें पानी न डालें, नहीं तो फिर ये तेल में बिखर भी सकती हैं। तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से सारी चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है। आटा इस समय काफ़ी गर्म है, बटर भी तुरंत मेल्ट हो गया है। तो इसे सावधानी से एकदम हल्के हाथों से मसलते हुए गूँथ लूँगी। तो एक तरफ से किनारों से इसे गूँथना शुरू करना है, थोड़ा-थोड़ा करके आटा लें और इसे मसलते हुए फिर पूरा का पूरा थोड़ी देर में आप देखेंगे कि आटे के रूप में तैयार हो गया है। अगर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो तीन कप के मेजरमेंट के हिसाब से सारी चीज़ों को आधा कर लें और उस हिसाब से फिर यूज़ करके आप चकली बना सकते हैं। चकली मैंने और भी बहुत सारे वैरायटी से बनाकर अपने चैनल पर डाला हुआ है, उनकी भी रेसिपी आप देख सकते हैं। महाराष्ट्रन स्टाइल भाजनी की चकली, आटे की चकली, बहुत सारे अलग-अलग वैरायटी की चकली मैंने डाली है। आटा गूँथ लेने के बाद अब यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून जीरा, एक टेबलस्पून अजवाइन और आधा टेबलस्पून मंगरेल यूज़ किया है, इसे डाल दूँगी और हल्का सा पानी लगाकर आटा गूँथ लेना है। तो यहाँ पर मैंने करीब तीन से चार टेबलस्पून पानी लगाया है जिससे कि आटा थोड़ा सा नरम हो जाए। तो ये देखिए जिस तरीके से रोटी का आटा तैयार होता है थोड़ा सा नरम, बिल्कुल उसी तरीके से आटा तैयार करना है। चावल के आटे की टेंडेंसी होती है कि ये थोड़े से रबर की तरह तनने लगते हैं। ख़ास तौर पे जब आप चकली बनाएंगे, जब इनको शेप देंगे तब इसका एहसास ज़्यादा होता है। तो उस समय आगे के प्रोसेस में आपको कुछ टिप्स दूंगी जिससे कि परफेक्ट चकली आप बना पाएँ। तो ये देखिए आटा तैयार हो गया है। अब इसे वापस कढ़ाई में रखकर ढक दूंगी जिससे कि ये ड्राई ना हो। और फिर बाकी की तैयारी कर लेते हैं, जैसे कि सांचे को सेट कर लेना है, उसमें तेल लगाकर ग्रीस कर लें। ये देखिए सांचा मैंने एक चकली वाला जो है प्लेट बीच में नीचे डाल दिया है और फिर दूसरी तरफ से ये देखिए आटे का थोड़ा सा हिस्सा लेकर अंदर भर लेना है और ऊपर से इसे कवर करके अच्छी तरीके से ढक्कन को बंद कर दें। ध्यान रखिए कि इसे ज़रूर अच्छे से बंद करें, नहीं तो फिर चकली को शेप देते समय ये खुल जाते हैं। तो अच्छी तरीके से लॉक करने के बाद अब सांचे को घुमाना शुरू करना है। थोड़ी देर में नीचे की तरफ से चकली के शेप में ये देखिए आटा निकल रहा है। तो अब सांचे को ही घुमाते हुए शेप दे लें। जनरली मैं क्या करती हूँ कि गेहूं के आटे की या दूसरे कोई वैरायटी की चकली बनती है तो इस तरीके से लड़ी निकाल कर बच्चों को कह सकते हैं कि वो एक तरफ से शेप देते जाएं तो काफ़ी प्रोसेस आसान हो जाता है। लेकिन चावल के आटे की टेंडेंसी ये है कि थोड़ी देर में ये रबर की तरह तनने लगते हैं और इन्हें ज़्यादा देर बनाकर रख दो तो फिर ये टूट भी सकते हैं, इसीलिए एकदम फ्रेश हो सके तो बनाकर आप इसे फ्राई करें। तो ये देखिए मेरा एक बैच जो है चकली का शेप देकर ख़त्म हो गया है। अब सांचे को खोलकर इसमें थोड़ा सा आटा और भर के तैयार कर लूँगी, लेकिन फ़िलहाल इसे शेप नहीं देना है। अभी पहले मैं ये पूरी की पूरी चकली जो बनकर तैयार हुई है इसे फ्राई करके ख़त्म कर लें और उसके बाद इसे मैं शेप देना शुरू करूँगी। तो इससे क्या होगा कि चकली जो है फ्रेश बनेगी और इसमें तनाव कम आएगा और टूटेगी कम।
तो यहाँ पर दूसरी तरफ तेल भी गर्म हो गया है। तो अब इसमें ये देखिए छोटा टुकड़ा आटा का डालकर देख लिया, ये तुरंत ही तैर कर ऊपर आ गई, यानी कि
तेल अच्छे से गर्म हो गया है।
अब यहाँ पर chakli को डालते समय आंच को मैंने लो से मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है, जिससे कि ये तुरंत ही एकदम ब्राउन ना हो जाए। वैसे तो ये चावल की chakli है, इसका रंग बदलने में थोड़ा वक्त लगता है, लेकिन इसे थोड़े से लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तभी chakli जो है एकदम कुरकुरी बनेगी और अंदर से भी अच्छे से पक जाएगी। chakli को तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से गोल्डन तो हो जाएगी, लेकिन अंदर से कच्ची रह जाती है। chakli में इस तरीके से बीच में रिंग की तरह थोड़ा सा जगह छोड़ना भी ज़रूरी हो जाता है, तभी ये अच्छे से पकती है। तो ये देखिए एक बार चावल की chakli फ्राई हो गई, हल्का सा गोल्डन दिखने लगा, तो इसे फिर मीडियम आंच पर गोल्डन होने तक फ्राई कर लूँगी। chakli जो है जब आप तेल में डालेंगे तो शुरुआत में थोड़ी सी चिपकने लगती है, लेकिन जैसे जैसे ये chakli पकेगी इसमें कुरकुरापन आएगा तो इसके लेयर्स अपने आप अलग हो जाते हैं। अगर अलग ना हो तो फोक या चम्मच की सहायता से इसे एकदम हल्के हाथों से अलग कर लें। ये आसानी से अलग हो जाते हैं, chakli नहीं टूटेगी, बिल्कुल भी घबराए नहीं। तो यहाँ पर ये देखिए आंच को मैंने तेज़ कर लिया और इस तरीके से हल्का गोल्डन होने पर इसे निकाल लूँगी। तो इससे ज़्यादा इसे लाल नहीं करना है, ये एकदम परफेक्ट कलर है। और इसे फिर यहाँ पर ये देखिए एक बड़े भगोने में पेपर रख के निकालूंगी, जिससे कि जितना भी एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। तो बहुत ही टेस्टी butter chakli बनके तैयार हो गई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.